नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. एंड यार अभी आईपी यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारे कॉलेजेस के इंटरनल एग्जाम्स चल रहे हैं एंड इंटरनल एग्जाम्स के अंदर ना आप लोगों को एक डाउट आ रहा है कि भैया अगर हम लोग इंटरनल एग्जाम में किसी भी एक एग्जाम में या फिर सारे ही एग्जाम में अगर हम ABSENT होते हैं तो उससे हमारा क्या लॉस हो सकता है। इसी के बारे में आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो को आप लोग पूरा देखना। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट और लॉस के। तो यार अगर आप लोग आईपी यूनिवर्सिटी के किसी एफिलेटेड कॉलेज के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं या फिर आप लोग आईपी यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस से ही क्यों ना पढ़ाई कर रहे हो एंड आप लोग बाय चांस कोई भी एक अपना इंटरनल एग्जाम छोड़ देते हो, चाहे वो एक एग्जाम हो चाहे वो आप लोग के सारे एग्जाम हो, आप लोग अगर कोई भी इंटरनल एग्जाम छोड़ते हो, अगर मैं आप लोग को मिनिमम बताऊं, अगर आप लोग एक एग्जाम भी छोड़ देते हो तो एग्जाम छोड़ने का आप लोगों का लॉस क्या हो सकता है। लॉस सबसे बड़ा आप लोग का ये होगा, पिछली बार भी अभी जो आप लोगों के रिजल्ट आए होंगे उनके अंदर आप लोगों ने देखा होगा, अगर नोटिस करा हो या फिर ना किया हो मुझे पता नहीं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने तो मुझको मैसेजेस पर्सनली किया थे, भैया मैं इंटरनल एग्जाम में ABSENT था एंड मेरे को जीरो लगा के फेल कर दिया गया है। तो आप लोग अगर इंटरनल एग्जाम में ABSENT होते हैं ना, तो वैसे देखो आप लोगों को एग्जैक्ट जीरो तो नहीं दे सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया भी था, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने आप लोगों को प्रॉपर्ली एक्सप्लेन किया था कि आप लोग जो इंटरनल के मार्क्स होते हैं ना वो डिवाइडेड होते हैं काफी अलग अलग सेक्शंस में। और अगर इस बार भी आप लोगों का इंटरनल चालीस नंबर का लिया जाएगा फर्स्ट ईयर का, तो आप लोगों के जो मार्क्स होते हैं वो चालीस में से ना, जैसे आप लोगों के पाँच नंबर या दस नंबर हो गए आप लोगों के अटेंडेंस के, पाँच दस नंबर हो जाते हैं आप लोग के असाइनमेंट्स के, फिर पाँच दस नंबर या फिर मतलब मैक्सिमम जो आप लोग का परसेंटेज कैरी करता है, मेरे ख्याल से फोर्टी में से अगर आप लोग का आया तो ट्वेंटी फाइव मार्क्स जो है वो कैरी करता है आप लोग का इंटरनल। तो वहाँ अगर आप लोग ABSENT होते हैं तो पच्चीस मार्क्स तो आपको मिलने वाले हैं नहीं, तो चालीस में से आप लोगों को मिलेंगे पंद्रह, और चालीस में आप लोगों को अलग से थोड़ा सा पास होने की जरूरत तो नहीं होती है, बट अगर चालीस में से पंद्रह आए हैं और एक्सटर्नल एग्जाम में आप लोगों ने कुछ भी नहीं करके आए हो, ज़्यादा अच्छे से कुछ नहीं करके आए हो, तो पंद्रह मार्क्स से तो आप पास होने वाले हो नहीं, ठीक है। तो मतलब आप मेरा कहना समझो कि अगर आप लोग इंटरनल एग्जाम्स के अंदर आप जो रिटर्न एग्जाम आप लोगों से लिया जाता है इंटरनल का, या फिर आप लोग किसी प्रैक्टिकल में भी अगर जाते नहीं हो, वहाँ पे आप सोचते हो यार प्रैक्टिकल ही तो है क्या करेंगे जाके, भाई प्रैक्टिकल के भी आप लोगों को ऑलमोस्ट फोर्टी से फिफ्टी मार्क्स वहाँ पे होते हैं, और आप लोगों को अगर प्रैक्टिकल में आप गए ही नहीं, फाइल के कितने ही नंबर ले लोगे आप लोग। एंड इसके अलावा आप लोगों की जो अटेंडेंस होती है तो लैब वाले पीरियड जितने आप लोग होते नहीं है तो उसकी भी अटेंडेंस का इतना कुछ नहीं बनता है। मेनली आप लोगों के जो घुमा फिरा के इंटरनल एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो रिटर्न हो या फिर वो प्रैक्टिकल वाइवा हो, उन सबके आप लोगों के जो मार्क्स होते हैं उनकी वेटेज काफ़ी ज़्यादा लगती है। तो मैं आप लोग यही सजेस्ट करूँगा कि अभी तक अगर आप लोग किसी भी एग्जाम के अंदर एक एग्जाम में, दो एग्जाम में या चार एग्जाम में, जितने भी एग्जाम्स में अगर आप लोग इंटरनल में ABSENT हुए हैं या फिर आप लोगों ने एग्जाम नहीं दिया है, तो आप लोग अपने कॉलेज से बात करिए एंड रिक्वेस्ट करिए कि वो आप लोगों का री इंटरनल ले लीजिए, चाहे वो प्रैक्टिकल हो या फिर आप लोगों को कोई थ्योरी एग्जाम को। कॉलेजेस के पास अभी टाइम है, वो लोग आप लोगों के री इंटरनल एग्जाम बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के ABSENT होने पर लगा दिया जाएगा इंटरनल एग्जाम में आप लोगों का जीरो। इंटरनल में अगर आप लोग के जीरो लगते हैं, चाहे आप लोग की अटेंडेंस हो या फिर आप लोगों ने असाइनमेंट दे रखे हो, चाहे आपने फाइल्स दे रखी हो, उससे मैटर नहीं करता है। ABSENT मतलब आप लोगों को लगेगा जीरो, जीरो लग गया। और उसके बाद आप लोगों को क्या होगा, अगर आप लोग इंटरनल या फिर एक्सटर्नल किसी भी एक चीज में ABSENT हो जाते हैं एंड उसके अंदर आप लोगों का जीरो लग जाता है, तो उसके अंदर आईपी यूनिवर्सिटी आप लोगों को टोटली फेल ही मानता है। मतलब चाहे इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो, आप लोगों को देना दोनों पड़ेगा, क्योंकि अगर एक में भी आप लोग ABSENT होते हैं तो आप लोगों को टोटली फेल माना जाएगा उस सब्जेक्ट के अंदर। बाकी अगर आप लोगों को कोई भी डाउट आता है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर, मैं आप लोगों का जवाब जरूर दूंगा। ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।